हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Critical Study में। आज हम इस वीडियो में मानव रोग से प्रभावित अंग से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनेंगे जो सभी Competitive Exams के लिए इम्पॉर्टेंट हैं, आज हम इस वीडियो में उनके बारे में डिस्कस करेंगे और इस वीडियो से एक न एक क्वेश्चन आगामी परीक्षा में ज़रूर पूछा जाएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, डेंगू ज्वर जो है मानव रोग से कौन से अंग को प्रभावित करता है? तो डेंगू रोग ए ऑप्शन है पेशिया, पेशिया, बी ऑप्शन है हृदय, सी ऑप्शन है क्या है रुधिर, या डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा पेशियाँ, यानी ए ऑप्शन राइट होगा। डेंगू जो ज्वर है मानव रोग के कौन से अंग को प्रभावित करता है? तो पेशियाँ यानी सिर को प्रभावित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, दूसरा क्वेश्चन है एंजाइना मानव रोग के कौन से अंग को प्रभावित होता है? एंजाइना, ठीक है ना। तो पेशियाँ, हृदय, आरसीबी या इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? हृदय, यानी बी ऑप्शन राइट होगा, ठीक है ना। हृदय जो है एंजाइना मानव रोग के मानव रोग हृदय प्रभावित होता है एंजाइना से, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तीसरा क्वेश्चन है प्लेग जो रोग है, प्लेग मानव रोग के कौन से अंग को प्रभावित करता है? प्लेग जो रोग होता है वह मानव रोग के कौन से अंग को प्रभावित करता है? हृदय को, आरसीबी को, या हड्डियां को, या इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी राइट होगा, रुधिर यानी आरसीबी को प्लेग जो है वह प्रभावित करता है, अंग को प्रभावित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, रिकेट्स मानव रोग के कौन से अंग को प्रभावित करता है? तो रिकेट्स रोग जो है प्रतिरक्षा तंत्र को, रुधिर को, हड्डियां को, या इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? हड्डियां, यानी सी ऑप्शन राइट होगा। हड्डियां जो हैं, रिकेट्स जो हो, रिकेट्स जो मानव रोग है वह हड्डियां को प्रभावित करता है, यानी सी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, पांचवा क्वेश्चन क्वेश्चन है एड्स मानव रोग के कौन से अंग को प्रभावित होता है? तो प्रतिरक्षा तंत्र, रुधिर, हड्डियां या इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? प्रतिरक्षा प्रतिरक्षा तंत्र, यानी ए ऑप्शन राइट होगा। एड्स जो है प्रतिरक्षा क्षमता को, प्रतिरक्षा तंत्र, प्रतिरक्षा तंत्र को प्रभावित करता है, ठीक है ना, एड्स रोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, छठवां क्वेश्चन है गंजापन मानव रोग कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो गंजापन जो मानव रोग है तो किसमें आता है? आरसीबी में, सिर में, तंत्रिका तंत्र में, या इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा सिर, यानी सिर होगा राइट आंसर, सिर यानी बी ऑप्शन राइट होगा। गंजापन जो मानव रोग है सिर को प्रभावित करता है मानव रोग, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सातवां क्वेश्चन है पेचिस मानव रोग कौन से अंग को प्रभावित करता है? तो पेचिस जो मानव रोग है मानव के शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? सिर, बड़ी आंत, आंखें या इनमें से कोई नहीं।
तो सिर तो हो नहीं सकता, ठीक है ना, तो और आंखें भी नहीं हो सकती। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा बी, यानी बड़ी आंत, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, आठवां क्वेश्चन है, रतौंधी मानव रोग कौन से अंग को प्रभावित करता है? तो रतौंधी, रतौंधी रतौंधी जो मानव रोग है कौन से अंग को प्रभावित करता है? तो आंत तो होगी नहीं, त्वचा भी नहीं होगी, यानी आंखें होगी, यानी बी ऑप्शन राइट होगा। रतौंधी रोग रात में देखने में दिखता नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नौवां क्वेश्चन है, छोटी चेचक मानव रोग कौन से अंग को प्रभावित करता है? तो छोटी जो चेचक है मानव रोग वो किसको प्रभावित करता है? तो किसको प्रभावित करेगा? बड़ी आंत को तो करेगा नहीं, श्वसन तंत्र को भी नहीं करेगा, तो त्वचा को करेगा, यानी सी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, दसवां क्वेश्चन है, इन्फ्लुएंजा मानव रोग के कौन से अंग को प्रभावित करता है? तो इन्फ्लुएंजा जो है, ठीक है ना, किसको करता है? त्वचा को तो करता नहीं है, प्लीहा रुधिर को भी नहीं करता, यानी सी ऑप्शन बी ऑप्शन राइट होगा। श्वसन श्वसन तंत्र को प्रभावित करता है इन्फ्लुएंजा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ग्यारहवां क्वेश्चन है, काला जर, काला जर जो मानव रोग है, काला जर जिसको बोलते हैं मानव रोग, कौन सा अंग को प्रभावित करता है? तो तंत्रिका तंत्र को तो नहीं करता, त्वचा व तंत्रिका को भी नहीं करता, तो प्लीहा एवं रुधिर को करता है, यानी बी ऑप्शन राइट होगा। काला जर जो मानव रोग है वो प्लीहा एवं रुधिर को प्रभावित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बारहवां क्वेश्चन है, पोलियो मानव रोग के कौन से अंग को प्रभावित करता है? तो पोलियो जो मानव रोग है तो प्लीहा रुधिर को तो नहीं करता, पैर को भी नहीं करता, तंत्रिका तंत्र को करता है, यानी कौन सा ऑप्शन, सी ऑप्शन राइट होगा। पोलियो जो मानव रोग है तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तेरहवां क्वेश्चन है, कुष्ठ रोग मानव रोग के कौन से अंग को प्रभावित करता है? तो कुष्ठ रोग, ठीक है ना, अग्नाशय को तो नहीं करता, पैर को भी नहीं करता, तो त्वचा व तंत्रिका को करता है, यानी सी ऑप्शन राइट होगा। क्या होगा? त्वचा व तंत्रिका को कुष्ठ रोग मानव रोग है जो प्रभावित करता है त्वचा व तंत्रिका को। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एथलीट मानव रोग कौन से अंग को प्रभावित करता है? तो एथलीट जो मानव रोग है वो किसको प्रभावित करता है? अग्नाशय को तो नहीं करता, संपूर्ण शरीर को भी न करेगा, पैर को करता है, ठीक है ना। एथलीट जो होते हैं, एथलीट मानव रोग है कौन सा अंग प्रभावित करता है? तो सी ऑप्शन राइट होगा, पैर को। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, पंद्रहवां क्वेश्चन है, कैंसर मानव रोग कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो कैंसर मानव रोग कौन सा अंग प्रभावित होगा कैंसर में? अग्नाशय तो होगा नहीं, गला भी नहीं होगा, इसमें पूरा शरीर होता है, यानी बी ऑप्शन राइट होगा, यानी अग्नाशय भी होगा, गला भी होगा, पूरा शरीर होता है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सोलहवां क्वेश्चन है, मधुमेह मानव रोग कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो मधुमेह मानव रोग में गला तो होगा नहीं, संपूर्ण शरीर भी नहीं होगा, अग्नाशय होता है, यानी सी ऑप्शन राइट होगा। मधुमेह मानव रोग में अग्नाशय अंग प्रभावित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? सत्रहवां क्वेश्चन है, ग्वाइटर मानव रोग कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो ग्वाइटर मानव रोग में कौन सा अंग प्रभावित होगा? तंत्रिका तंत्र तो होगा नहीं, दांत भी नहीं होगा, गला होगा, यानी सी ऑप्शन राइट होगा। ग्वाइटर मानव रोग में गला अंग प्रभावित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? अठारहवां क्वेश्चन है, पायरिया मानव रोग का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो पायरिया में कौन सा अंग प्रभावित होगा? अग्नाशय तो होगा नहीं, दांत भी, गला भी नहीं होगा, दांत होगा। पायरिया में दांत की दिक्कत होती है, यानी सी ऑप्शन राइट होगा। पायरिया मानव रोग में दांत अंग प्रभावित होता है, यानी सी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाइड्रोफोबिया मानव रोग कौन सा अंग प्रभावित होगा? तो हाइड्रो हाइड्रोफोबिया में छोटी आंत और बड़ी आंत नहीं होगी, गला भी नहीं होगा, तंत्रिका तंत्र होगा, यानी ए ऑप्शन राइट होगा। ठीक है ना। हाई हाई हाइड्रोफोबिया मानव रोग में तंत्रिका तंत्र अंग प्रभावित होता है, यानी ए ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? कोलाइट्स मानव रोग कौन सा अंग प्रभावित होगा? तो कोलाइट्स मानव रोग में कौन सा अंग प्रभावित होगा? तंत्रिका तंत्र तो नहीं होगा, दांत भी नहीं होगा, छोटी आंत और बड़ी आंत होगी, यानी ए ऑप्शन राइट होगा। अब आपको इस वीडियो के कमेंट में बताना कि आपने कितने कितने क्वेश्चन आपको आते थे, कितने क्वेश्चन की राइट आंसर आपने दिए हैं, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और अगर आशा करता हूँ कि आज की यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप Critical Study से इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। वह डेली करंट अफेयर्स के वीडियो, न्यूज़पेपर और भी इम्पोर्टेंट पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप Critical Study में मिलेगी। और अगर आप इस अगर आप वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, वो अपने उन दोस्तों को शेयर करें जो कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, इनको उनको इस वीडियो से काफ़ी मदद मिलेगी। और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को Subscribe कीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ऐसे ही इम्पॉर्टेंट वीडियो के लिए। और हमारे चैनल पर डेली करंट अफेयर्स की वीडियो अपलोड होती है, आप वहाँ से आ, मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट दे दी है, आप उस प्लेलिस्ट में जाकर डेली करंट अफेयर्स के वीडियो देख सकते हैं। और हमारा चैनल ज़रूर Subscribe कीजिए ताकि आपको डेली करंट अफेयर्स के वीडियो और भी इम्पोर्टेंट वीडियो मिल सके। धन्यवाद।